नमस्कार। अपने वादे के अनुसार आज मैं वो वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें आपको विशेष कनिष्ठ सेवा चयन बोर्ड की जो परीक्षाएँ होनी है उसमें pharmacist grade two, pharmacist grade two की जो वैकेंसी आई है बस्तर अंचल के लिए, उसमें जो सिलेबस होगा वो मैं आज आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो आपका मेरे वीडियो में स्वागत है। ज़ीरो पीरियड में मैं इस तरह के इन्फॉर्मेशंस और नई नई रिक्रूटमेंट के बारे में आपसे बात करता हूँ, बताता हूँ, जानकारियाँ साझा करता हूँ। इसी क्रम में आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उस सिलेबस की जो इस परीक्षा के लिए बनाई गई है। और इस परीक्षा का आयोजन, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि विशेष कनिष्ठ सेवा चयन बोर्ड बस्तर, जो कि इसी तरह की रिक्तियों की पूर्ति के लिए बनाई गई है। तो फार्मासिस्ट ग्रेड टू के लिए जो पहला भाग होगा पेपर का, वो सामान्य अध्ययन यानी कि जीएस के नाम पर होगा और इसमें 20 प्रश्न होंगे जिसके 20 अंक होंगे, मतलब एक प्रश्न का एक अंक होगा। ये मानिए एक क्वेश्चन एक मार्क का होगा और टोटल 20 मार्क का ये सेक्शन होगा, जिसको हम जीएस के नाम से जानते हैं या सामान्य अध्ययन कहेंगे। अब सामान्य अध्ययन में क्या-क्या होगा, मतलब कौन-कौन से टॉपिक्स आपको कवर करने हैं, कौन-कौन से टॉपिक की प्रिपरेशन करनी है, वो जान लें। सबसे पहला जो भाग है वो है भारत का इतिहास। भारत का इतिहास में आपको इंडियन हिस्ट्री पढ़नी है और इस पे स्पेशली आपको फ्रीडम मूवमेंट पे, स्वतंत्रता आंदोलन जो है उस पर ज़्यादा ध्यान केंद्रित करना है। भारत का इतिहास पढ़ते समय आप इस बात का ध्यान रखें कि फ्रीडम मूवमेंट के साथ-साथ इंडिया की जो हिस्ट्री है, भारत का जो पुराना इतिहास है, उस पर जो प्रश्न बन सकते हैं उसकी तैयारी करें। भारत के भौतिक, सामाजिक और आर्थिक भूगोल पर अपनी नज़र डालें, उसकी तैयारी करें। संविधान पर बहुत प्रश्न बनते हैं। संविधान एवं राज्य व्यवस्था जो लोक प्रशासन से संबंधित भाग होता है उस पर आप बात करें, उस पर आप तैयारी करें, उस पर उसकी आप अच्छी थॉरली <clears throat> एक तरह से प्रिपरेशन कर लें। इकोनॉमिक्स पर आपके प्रश्न हो सकते हैं। भारत के सामान्य विज्ञान और प्रौद्योगिकी पर, तो सामान्य विज्ञान और प्रौद्योगिकी में मतलब आप करंट अफेयर्स पे ज़्यादा अगर जोर देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। पुरानी बातें भी आप कवर अप कर सकते हैं, क्योंकि सामान्य विज्ञान का क्षेत्र कोई किसी सीमा में बंधा नहीं होता, ये देश विदेश कहीं से भी प्रश्न इसमें बन सकते हैं। छठवां जो हिस्सा है, छठवां जो बिंदु है, वो भारतीय दर्शन, इंडियन फिलोसफी, आर्ट, कल्चर और लिटरेचर पर होगा, जिसमें साहित्य होगा, पुस्तकें हैं, उनके लेखक हैं, कला और संस्कृति में पुराने आपके त्यौहार हैं, पुराने पात्र हैं, रामायण, महाभारत, ये सारी चीज़ें आप समझिए कि इस इस इसके अंतर्गत आ जाते हैं। भारतीय दर्शन है, कला है, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। उसके बाद करंट अफेयर्स है, सातवां भाग, और स्पोर्ट्स। करंट अफेयर्स और स्पोर्ट्स जो है वो भी सातवां हिस्सा है, और पर्यावरण, इन्वायरमेंट। तो ये इस तरह से कुल मिला के आठ इसके हिस्से बताए हैं सामान्य अध्ययन में, और इन आठ हिस्सों पर आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। बीस अंक के बीस प्रश्न इस पे बनते हैं।
दूसरा जो इसका हिस्सा है वो स्पेशली छत्तीसगढ़ पर आधारित है। पूरा का पूरा जो पोर्शन है वो छत्तीसगढ़ पर ही बेस्ड है। तो उसमें छत्तीसगढ़ का इतिहास और उसमें स्वतंत्रता आंदोलन में छत्तीसगढ़ के योगदान, छत्तीसगढ़ का भूगोल, जलवायु, भौतिक दशाएँ, जनगणना, पुरातात्विक एवं पर्यटन केंद्र। इसके अलावा छत्तीसगढ़ के साहित्य पर, संगीत पर, नृत्य, कला, संस्कृति, जनौला, मुहावरा, हाना और लोकोक्ति, इन पर बहुत सारे प्रश्न बनते हैं जो छत्तीसगढ़ की परंपरा, उसकी संस्कृति, उसकी धरोहर से संबंधित होती हैं। इस पर मैं समय समय पर अपने चैनल में वीडियोस भी बनाते रहता हूँ। अगर आप लगातार इस चैनल को वॉच करते रहेंगे, चैनल को विजिट करते रहेंगे तो आपको बहुत सारी जानकारियाँ छत्तीसगढ़ से संबंधित तो मिल ही जाएंगी, क्योंकि मेरा प्रयास रहता है कि मैं अपने इस चैनल पर ज़ीरो पीरियड पर छत्तीसगढ़ की बातें ज़्यादा प्रमुखता के साथ रखूं ताकि अंचल के लोगों को इसका लाभ भी मिले और वो जान पाएँ। छत्तीसगढ़ की जनजातियां, विशेष परंपराएं, तीज और त्यौहार। हमारी छत्तीसगढ़ में आपको पता ही है बहुत तरह तरह के त्यौहार हैं। हरेली है, तीजा है, पोला है, आ, ऐसे बहुत सारे त्यौहार हैं जो बाकी भारत के क्षेत्रों में नहीं होते, लेकिन वो विशेष रूप से छत्तीसगढ़ में ही मनाए जाते हैं। उनकी परंपराओं का अपना एक इतिहास है। यहाँ की जनजातियां हैं, उनका अपना एक इतिहास है। हर क्षेत्र में एक विशेष तरह की जनजाति निवास करती है, उनके बोलचाल के तरीके अलग हैं, उनकी भाषा अलग है, तो उन पर बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। तो आप चौथे हिस्से में इसकी तैयारी कर लें। छत्तीसगढ़ के इकोनॉमिक्स, फॉरेस्ट और एग्रीकल्चर, इस पर आप तैयारी करेंगे पांचवें बिंदु में, क्योंकि यह बताया गया है कि इस सिलेबस में छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था, वन और कृषि, इस पर बात होगी। छठवां जो भाई हिस्सा है वो इसमें यहाँ का जो प्रशासनिक ढांचा है, स्थानीय शासन है और पंचायती राज है, इस पर प्रश्न बनाने की बात कर रहा है। छठवां हिस्सा आपके सिलेबस का वही है जिसमें एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर है, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है और पंचायती राज है। इस पर जो प्रश्न बन सकते हैं वो संभावित होंगे। सातवां जो बिंदु है वो कहता है छत्तीसगढ़ में उद्योग, ऊर्जा, जल और खनिज संसाधन। जो यहाँ के मिनरल्स हैं, जो यहाँ की इंडस्ट्री है, जो यहाँ के एनर्जी पावर है, जो यहाँ का वाटर पावर है, वाटर रिसोर्सेज हैं, ये सारी चीज़ें इसमें इंक्लूडेड हैं। इसके अलावा आठवां हिस्सा जो छत्तीसगढ़ की समसामयिक घटनाएं हैं, जैसा कि अभी अभी आपने देखा होगा छत्तीसगढ़ में राज्योत्सव हुआ। राज्योत्सव के दौरान अलंकरण दिए जाते हैं, तरह तरह के अलंकरण आपके दोनों हिस्सों को एक साथ जोड़ते हैं। समसामयिक घटनाएं भी इसके अंदर आ जाती है और इसके अंदर संस्कृति भी आ जाती है, कला भी आ जाता है, संगीत भी आ जाता है, साहित्य भी आ जाता है। तो इस तरह के प्रश्नों को जो एक साथ उभयनिष्ठ हो जाते हैं, जो छत्तीसगढ़ की संस्कृति से भी संबंधित हैं और समसामयिक भी हैं, तो ऐसे बिंदुओं पर भी आपको ध्यान देना चाहिए।
पहला भाग जो होगा आपका इस तरह से सामान्य अध्ययन पर होगा। दूसरा जो भाग होगा उसमें फार्मासिस्ट से संबंधित जानकारी पूछी जाएगी और इसमें 30 अंक के 30 प्रश्न होंगे। अब चूंकि ये टेक्निकल मामला है, टेक्निकल मामला मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं फार्मेसी से बिलोंग नहीं करता, मेरी जानकारी इस मामले में बिल्कुल ज़ीरो है, मैंने फार्मेसी नहीं पढ़ी है। तो इसके बारे में क्या प्रश्न बन सकते हैं, कैसे प्रश्न आएंगे, ये आप बेहतर समझेंगे। मैं आपको स्क्रीन पर दिखा देता हूं कि आपके कौन-कौन से टॉपिक कवर अप करने हैं, वो आप खुद ही देख लें तो आप बेटर समझ पाएंगे अगर आप फार्मासिस्ट के एग्जाम में अपीयर होने जा रहे हैं। इस पर 11 पॉइंट्स दिए गए हैं और इस 11 पॉइंट्स में अलग-अलग हेडिंग्स हैं जो आपके फार्मेसी के सब्जेक्ट से रिलेटेड टॉपिक्स हैं। तो अगर आपने फार्मेसी पढ़ी है तो आप बेटर समझ पाएंगे। इसीलिए मैं, आप चाहें तो वीडियो को पॉज कर लें, पॉज करके सारे हेडिंग्स नोट कर लें और नोट करके उनके अकॉर्डिंग अपनी तैयारी रखें, ताकि फार्मेसी से रिलेटेड जो क्वेश्चन 30 मार्क्स है, जो सबसे ज़्यादा वेटेज है एक तरह से समझिए आपको, क्योंकि 20 मार्क्स तो जीके का था यानी जीएस का था और 30 मार्क्स आपके सब्जेक्ट का है, तो ये जो वेटेज है वो इससे ज़्यादा है। तो इसमें आपको अतिरिक्त तैयारी की आवश्यकता भी नहीं होगी क्योंकि ये आपका विषय है। इसलिए आप वीडियो पॉज कर लें, सारे हेडिंग्स नोट कर लें और फिर उसके हिसाब से अपनी तैयारी करें। अब मैं पहुंचता हूं तीसरे भाग पर। तीसरा भाग सामान्य गणित और मानसिक योग्यता का है जो 10 अंक का होगा। इसके दो हिस्से हैं, पहला हिस्सा सामान्य गणित का है और दूसरा हिस्सा नहीं, सामान्य गणित में ही बहुत सारे हिस्से हैं। और इसमें क्या है, कुल मिलाकर के 10 अंक के 10 प्रश्न होंगे, लेकिन इसका सिलेबस काफ़ी लंबा चौड़ा लिख दिया है इसने। इसमें दाशमिक प्रणाली है, दशमलव जिसके बारे में आप पढ़ते हैं, मीट्रिक प्रणाली है, लंबाई, चौड़ाई, क्षेत्रफल, आयतन, द्रव्यमान, समय। फिर संख्याएं हैं, जैसे अलग अलग तरह की संख्याएं आपने पढ़ी होंगी बेसिक मैथ्स में, सम, विषम, अभाज्य, भाज्य, आरोही क्रम, अवरोही क्रम, स्थानीय मान, साधारण भिन्न, दशमलव भिन्न, भिन्नों की तुलना, दशमलव की तुलना, ये सारे जो है वो पहले भाग के अंदर है। दूसरा भाग में आपका लघुत्तम महत्तम है, महत्तम और लघुत्तम के सूत्र हैं, इनसे संबंधित प्रश्न हैं, प्रतिशत, औसत, चाल, समय, दूरी, जिसको हम लोग डीएसटी कहते हैं, distance, speed and time, percentage, average, LCM, HCF, ये सारे जो बेसिक मैथ्स हैं, अगर आप कक्षा आठवीं नौवीं तक की तैयारी कर लेते हैं तो ये काफ़ी कवर अप हो जाएगा। तीसरा जो भाग है वो है ब्याज का, C I S I, C I S I मतलब चक्रवृद्धि ब्याज, साधारण ब्याज, लाभ हानि, प्रॉफिट लॉस, अनुपात समानुपात, रेशियो प्रपोर्शन, प्रतिशत, जन्म दर, मृत्यु दर, जनसंख्या वृद्धि, ये सारे इसके हिस्से हैं इकाई तीन के। अब ये समझिए, ये सारा मिला के दस अंक का बनना है, तो आप अपना वेटेज भी देखते जाइए। आपके सब्जेक्ट का वेटेज सबसे ज़्यादा है, उसके बाद जीएस का वेटेज है, उसके बाद आपका मैथ्स और जनरल रीजनिंग का समझ लीजिए। इसे नाम उसने दिया है, मैं एक बार पलट के देख लूँ। मानसिक योग्यता, मेंटल एबिलिटी कह रहा है वो, मेंटल एबिलिटी नाम दिया इसका।
इसको मिला करके दस नंबर का बनना है। फिर इकाई चार में समतली आकृतियों का क्षेत्रफल, त्रिभुज, आयत, समांतर, समलंब आदि। ठोस की जो अलग अलग डायमेंशंस होती है, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, क्षेत्रफल, घन, घनाभ, ये हो गया। और ये तीसरे बिंदु में आपको मानसिक योग्यता को सम्मिलित किया है। मानसिक योग्यता में आपने अगर बेसिक रीजनिंग पढ़ी हो या बेसिक रीजनिंग की तैयारी की हो किसी और परीक्षा के लिए, तो वो मेरे ख्याल से पर्याप्त होगा, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा आपसे बात नहीं कर रहा है वो। आपको ऑड वन आउट बोल रहा है, मतलब विषमता को पहचानना, सीरीज की बात कर रहा है, फिर उसके बाद अक्षर श्रेणी की बात कर रहा है, नंबर सीरीज और अल्फ़ाबेट सीरीज, और चित्रों का संबंध देखना, सांकेतिक भाषा, कोड और डी कोड, ये जिसको हम कहते हैं कोड डी कोड ये है, अक्षर अंक और चित्रों के द्वारा संबंध देखना, छुपे हुए चित्र को <clears throat> एम्बेडिंग फिगर फाइंड आउट करना, वर्ग और अंक, गणितीय संज्ञाएं, चित्रों का मिलान और पैटर्न, ये सारा कुछ इसके हिस्से पड़ रहा है। तो ये समझिए कि ये जो दस अंक का आपका हिस्सा है आपके परीक्षा में, वो सबसे कम है, लेकिन इसका कोर्स बड़ा लंबा है। आप चाहें अगर मैथ्स बैकग्राउंड से हैं तो आपको दिक्कत नहीं होगी, लेकिन अगर आपने दूसरे विषय से अपनी परीक्षा पास की है तो आपको थोड़ी दिक्कत हो सकती है। तो आप इस बात को समझिएगा। अगर आपको लग रहा है कि इस तरह के प्रश्नों में दिक्कत होगी और आपके कमेंट्स आते हैं मुझे, तो मैं कोशिश करूंगा कि ये जो जीएस और आपका मेंटल एबिलिटी एंड मैथ्स, इस पर एक वीडियो बना के आपको कुछ एग्जाम्पल ज़रूर आपको मैं बता दूं। जीएस तो खैर बहुत वास्ट एरिया हो जाता है, वास्ट सिलेबस हो जाता है, लेकिन ये दूसरा जो हिस्सा होगा जो दस अंक आपको दे सकता है, उस पर मैं एक वीडियो बना सकता हूं। अगर आपका कमेंट आएगा तो मैं ज़रूर इस पर ध्यान दूंगा। चौथे भाग में हम जब पहुंचते हैं तो ये भाषा का है, सामान्य हिंदी का है। दस अंक के दस प्रश्न होंगे, कुल मिलाकर के आप इसमें दस अंक ले सकते हैं। बहुत बेसिक सी हिंदी की बात कर रहा है, स्वर व्यंजन, वर्तनी, लिंग, वचन, काल, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया का व्यावहारिक उपयोग, समास, रचना एवं प्रकार, संधि स्वर, व्यंजन एवं विसर्ग संधि, व्याकरण की अशुद्धियां, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशी, पर्यायवाची, समानार्थी, विपरीतार्थी, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, मुहावरे और लोकोक्ति। तो जब आप छत्तीसगढ़ी की तैयारी करेंगे तो उसके साथ हिंदी भी तैयार कर लें, ताकि आपके भाषा वाला जो खंड है वो एक साथ पूरा हो जाए। तो भाषा की तैयारी कर सकते हैं आप, आसान सा सिलेबस है, दस अंक आपको ये देगा।
भाषा का जो दूसरा खंड है वो भाग पाँच है जो इंग्लिश का है, जनरल इंग्लिश। इसमें भी दस अंक के दस प्रश्न होंगे और इंग्लिश ग्रामर का है। Number, gender, article, pronoun, noun, adjective, verb, important conjunction और important preposition, on, off, are, इस तरह के जो है, बाय। और फिर वोकैबुलरी पे है दूसरा unit, synonyms, antonyms, one word substitution और स्पेलिंग्स। बहुत सिंपल सा सिलेबस है दोनों लैंग्वेज का। आप अगर ध्यान से तैयारी करेंगे तो आपकी ये तैयारी हो सकती है, अच्छे से हो सकती है। छठवां और अंतिम भाग जो कि आपके पाठ्यक्रम का है वो 20 अंक का है और वो है स्थानीय परिवेश की जानकारी। ये आपके लिए सबसे आसान हिस्सा हो सकता है, लेकिन साथ में इसमें आपको थोड़ी सी मेहनत ऐसी करनी पड़ेगी कि आप अपने अंचल के बारे में बहुत अच्छे से जानकारी रखें। जैसे ये सारा जो परीक्षा है वो स्थानीय स्तर पर हो रही है, तो बस्तर संभाग का इतिहास और स्वतंत्रता आंदोलन में यहाँ के स्थानीय निवासियों का जो योगदान है उस पर आप तैयारी करें। बस्तर संभाग के पुरातात्विक एवं पर्यटन केंद्रों की आपको अच्छी जानकारी होनी चाहिए। बस्तर संभाग का जो साहित्य है, संगीत है, नृत्य, कला एवं संस्कृति है, जनौला है, मुहावरे, हाना, बोली और लोकोक्ति। जब आप छत्तीसगढ़ वाले हिस्से की तैयारी करेंगे तो ये हिस्सा भी साथ में तैयार होता चला जाएगा। तो आप अपने प्रिपरेशन को उस तरह से कॉन्सेंट्रेट करें कि आपके दो हिस्से एक साथ कवर अप हो जाएं। छत्तीसगढ़ की बस्तर तरफ की जो जनजातियां हैं, परंपराएं हैं, तीज और त्यौहार हैं, उस पर है। बस्तर की अर्थव्यवस्था, वन कृषि है, बस्तर के उद्योग, जल, ऊर्जा और खनिज संसाधन, बस्तर संभाग की समसामयिक घटनाएं। तो ये जो स्थानीय स्तर के जो स्थानीय परिवेश पर आधारित प्रश्न है, ये 20 प्रश्न है, काफ़ी अच्छा वेटेज दे रहा है ये। तो 30 प्रश्न आपका पूरा का पूरा पहला हिस्सा था, फिर 20 प्रश्न का ये ये दो मिला के एक अच्छे खासी वेटेज आपको मिल जाती है। तो आप ये ध्यान रखें, जीएस और आपका लोकल, ये दो चीज़ें आपको अच्छी वेटेज दे सकती हैं अगर आप अपनी तैयारी अच्छे से करते हैं तो। तो आप अपने सिलेबस को बहुत ढंग से तैयार करिए, उसको समझ के तैयार करिए किन किन हिस्सों पे ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है, कौन कौन सा हिस्सा आपका वीक पॉइंट है, तो उस पर कैसे तैयारी करनी है, सारी चीज़ें आप समझ लें। अगर आपको इसकी दिशा, इसके बारे में और कोई आ, मन में कोई शंका हो, किसी तरह की कोई बात जाननी चाहते हैं, आप पूछना चाहते हैं, तो आप ज़रूर मुझे कमेंट करिएगा, जैसा कि आप आमतौर पर कमेंट कर रहे हैं उसी के आधार पर मैं वीडियोस बनाते जा रहा हूँ। अगर आपके कमेंट्स आएंगे तो फिर उस हिसाब से मैं आगे आप लोगों के लिए और सामग्री तैयार करने का प्रयास करूँगा। तो आज की वीडियो मुझे यहीं पर इजाज़त दी कि मैं समाप्त करूं और मिलेंगे नए वीडियो में आपके कोई और नई जानकारी के साथ। तब तक के आप अपनी तैयारी करते रहिएगा। मिलेंगे नए वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।